गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो टॉपिक हमारा विजयनगर साम्राज्य एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ पर हमने उन सभी पॉइंट्स को, बिंदुओं को कलेक्ट किया है जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा चैनल को लाइक और शेयर करें और अपने फ्रेंड्स तक भी वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें ताकि ताकि आपके फ्रेंड्स भी एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। विजयनगर साम्राज्य में नन्नी नंदी नागढ़ी लिपि का प्रयोग होता था। वेंकट माधव ने ऋग्वेद पर टीकाएं तथा सायण ने वेदों पर टीकाएं लिखी। प्रारंभ में विजयनगर एक सहकारी शासन था, इसमें कई लोगों की भागीदारी थी। दक्षिणी राज्यों के लिए गोवा के रास्ते से घोड़ों का व्यापार होता था। बहमनी मुद्रा हून तथा विजयनगर की मुद्रा पराडो थी। तेरह सौ सड़सठ ईस्वी की लड़ाई में पहली बार विजयनगर अर्थात बुका प्रथम तथा बहमनी मुहम्मद शाह प्रथम के बीच तोपखाने का प्रयोग हुआ। इस युद्ध में बहमनी शासक की विजय हुई थी। ठीक है, यह पहला अवसर था जब किसी बहमनी शासक ने विजयनगर की सीमा में प्रवेश किया। तेरह सौ सड़सठ ईस्वी के ही युद्ध में मुहम्मद शाह प्रथम ने वारंगल के कापय नामक नायक को पराजित करके तख्त फिरोजा प्राप्त किया था। बहमनी और विजयनगर के बीच संघर्ष का केंद्र कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के बीच स्थित रायचूर दोआब था। सोनार की बेटी का युद्ध विजयनगर शासक देवराय तथा बहमनी शासक फिरोज शाह के बीच हुआ था। विजयनगर बहमनी संघर्ष के वास्तविक कारण भौगोलिक, राजनीतिक, आर्थिक और सामरिक थे। रायचूर दोआब हीरा और लोहे जैसे बहुमूल्य खनिजों की खानों के लिए विख्यात था। बहमनी के संस्थापक अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के मध्य स्थित रायचूर के किले पर अधिकार कर लिया। यह बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के मध्य संघर्ष का प्रारंभ था। अमीर अली बरीद को दक्कन की लोमड़ी तथा बहमनी शासक हुमायूं को दक्कन का नीरो कहा जाता है। फिरोज शाह बहमनी ने प्रशासन में बड़े स्तर पर हिंदुओं को सम्मिलित किया। कहा जाता है इसी समय से दक्कनी ब्राह्मण राज्य के प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने लगे। बहमनी शासक अहमद शाह प्रथम को गेसु दराज के साथ के कारण वली कहा जाता था।
महमूद गवा एक ईरानी व्यापारी था। इसे व्यापारियों के प्रमुख मलिक उत तुजार की उपाधि दी गई थी। नुनीज के अनुसार क्विलान, श्रीलंका, पुलिकत, पेगु और तेन सिरिम क्रमशः बर्मा और मलाया के राजा देवराय द्वितीय को कर देते थे। नरसिंह सालू अपने वंश अर्थात सालू वंश का एकमात्र शासक था। विजयनगर राज्य छह प्रांतों में बंटा हुआ था। देवराय द्वितीय को दो संस्कृत ग्रंथों महानाटक सुधानिधि एवं बादरायण के ब्रह्मसूत्र पर टीका की रचना करने का गौरव प्राप्त है। विजयनगर काल में टकसाल विभाग को जोरी खाना तथा कुंतल विजयनगर को कहा जाता है, कहा जाता था। विरूपाक्ष ने संस्कृत में नारायण विलास नामक पुस्तक की रचना की थी। कृष्ण देवराय की रचनाएँ तेलुगु में आमुक्त माल्यद, संस्कृत में जाम्बवती कल्याण, उषा परिणय आदि हैं। अल्लासानी पेड़ पेड़डाना कृष्ण देवराय के अष्ट दिग्गज कवियों में सर्वप्रमुख थे। इन्होंने मनुकारिता की रचना की। इन्हें आंध्र कविता का पितामह कहा जाता है। विजयनगर राज्य में वसल, पानम अर्थात गृह कर तथा तटकर से होने वाली आय को केवलगार कहते थे। विजयनगर में नगद भुगतान वाले भुगतान करों को सिद्ध कहते थे। विजयनगर साम्राज्य की सेना में ब्राह्मणों का महत्वपूर्ण स्थान था। उन्हें न केवल प्रधान सेनाधिकारी के रूप में नियुक्त किया जाता था, बल्कि वे सेनाओं का नेतृत्व भी करते थे। मंदिरों को अनुदान के रूप में सर्वमान्य जमीनें प्रदान की जाती थी। सदाशिव राय के अभिलेखों से हमें यह सूचना मिलती है कि उसने नाइयों को व्यवसाय कर से मुक्त कर दिया था। छोटे व्यवसायों में सबसे महत्वपूर्ण गंधी का पेशा था। विजयनगर कालीन सिक्कों पर विभिन्न देवताओं और पशुओं के चिन्ह रहते थे। विजयनगर काल में वेश्याओं एवं मंदिरों पर भी कर लगते थे। कालीकट विजयनगर का प्रमुख बंदरगाह था। विजयनगर राज्य में भूमिकर को शिष्ट कहते थे। यह उपज का एक बटा छह भाग तथा राज्य के आय का प्रमुख स्रोत था। राजस्व विभाग को अट्ठावन कहा जाता था। कर मुद्रा एवं अनाज दोनों रूपों में दिए जाते थे। विजयनगर राज्य में ब्रह्म विवाह सर्वाधिक प्रचलित था। इसे कन्यादान भी कहते थे। महानवमी अर्थात नवरात्रि पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण त्योहार था। विजयनगर राज्य में सेना को मुख्यतः नगद वेतन दिया जाता था।
महमूद गवां का प्रमुख सैनिक योगदान दभोल और गोवा सहित पश्चिमी समुद्री तट पर विजय थी। महमूद गवां ने ईरान, इराक, मिस्र और टर्की के सुल्तानों के साथ पत्र व्यवहार किया और उसने अपने मदरसे में ईरान और इराक से विद्वान बुलवाए। विजयनगर की राजभाषा तेलुगु तथा बहमनी की राजभाषा मराठी थी। विजयनगर की पहली राजधानी एनेगोंदी थी। उसके पश्चात क्रमशः हम्पी, वेकोगोंडा तथा चंद्रगिरी थी। देवराय प्रथम ने अपनी घुड़सवार सेना को शक्तिशाली बनाने के लिए सर्वप्रथम तुर्की धनुर्धरों को अपनी सेना में भर्ती किया। तत्पश्चात देवराय द्वितीय तथा रामराय ने इसी का अनुसरण किया। हरिहर प्रथम ने होयसल पर, बुक्का प्रथम ने मदुरै पर, हरिहर द्वितीय ने गोवा पर तथा कृष्णा देवराय ने रायचूर दोआब पर अधिकार करके उसे विजयनगर साम्राज्य में मिलाया। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने विजयनगर साम्राज्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार आपको इतिहास विषय से और भी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।